दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप iPhone Me Google Drive se photo या फिर वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो कैसे करते हैं, ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो गूगल ड्राइव से डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या, सबसे पहले तो गूगल ड्राइव ओपन कर लेना है। ड्राइव ओपन करते ही इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। अगर इधर उधर क्लिक रहता है तो आप सिंपली फाइल्स पे क्लिक कर लीजिएगा। उस पर क्लिक करते ही आपको आपकी जो भी फोटोज़ वीडियोज़ पड़ी होंगी वो आपको दिखाने लगेगा। अगर किसी फोल्डर के अंदर पड़ी है तो आप सिंपली ढूंढ लीजिए कहाँ पर पड़ी है जिसको आपको डाउनलोड करना है। अब डाउनलोड करने के लिए करना क्या है, अगर आपको कोई फोटो करनी है तो आप सिंपली उस पर क्लिक करिए। क्लिक करेंगे जैसे ही तो यहाँ पे आपको थ्री लाइनिंग्स दिखाएगा। ओके, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको एक ऑप्शन दिखाएगा यहाँ पे सेंड आ कॉपी का। आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो नया इंटरफेस आएगा। आपको एक ऑप्शन दिखाएगा सेव इमेज का। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस टाइप से दिखाएगा आपको, और ये आपकी फोटोज ऐप जो है, गैलरी आप कह लीजिए, उसमें सेव हो जाएगा। अगर आपसे परमिशन मांगता है कि गूगल ड्राइव जो है एक्सेस करना चाहता है या ऐड करना चाहता है फोटो आपके फोटोज ऐप में, तो आप अलाउ कर दीजिएगा। ओके, अगर आपको वीडियो डाउनलोड करना है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली वीडियो पे क्लिक करेंगे, जो भी डाउनलोड करना है, थ्री लाइनिंग्स पे क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी सेम प्रोसेस है, सेंड अ कॉपी का ऑप्शन दिखाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेव वीडियो पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे इस टाइप से दिखाएगा प्रीपेयरिंग टू एक्सपोर्ट, और ये आपका जो है सिंपली आपके फोटोज ऐप में आ जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।